टीम इंडिया के युवा बाएं हाथ के बल्लेबाज Abhishek Sharma ने तूफानी शतक जड़ दिया है। Abhishek ने जिम्बाब्वे के खिलाफ खेले गए दूसरे मैच में अपनी पहली सेंचुरी लगा दी है। Abhishek ने लगातार तीन छक्के लगाकर अपनी शतक पूरी की थी और वो इंटरनेशनल टी ट्वेंटी Cricket में इंडिया की तरफ से ग्यारहवें प्लेयर बन गए हैं जिन्होंने सेंचुरी लगाई है। Abhishek ने यह शतक मात्र छियालीस गेंदों में पूरा कर दिया था। इस दौरान उनके बल्ले से सात चौके और आठ छक्के देखे गए थे। इन आंकड़ों को देखकर बिल्कुल समझा जा सकता है कि उन्होंने कितनी खतरनाक और आक्रामक बल्लेबाजी की थी, लेकिन उनकी इस खतरनाक बल्लेबाजी के चक्कर में तीन Players के दरवाजे टीम इंडिया के लिए हमेशा के लिए बंद हो सकते हैं। तो कौन है ये तीन खिलाड़ी, आइए आपको बताते हैं। पहले पर आते हैं के एल राहुल। Abhishek Sharma की इस खतरनाक बल्लेबाजी और इतनी तेज सेंचुरी के बाद से के एल राहुल की टीम इंडिया में वापसी थोड़ी सी मुश्किल लग रही है। ये तो आप जानते हैं कि के एल राहुल भी ओपनिंग बल्लेबाज हैं, लेकिन उनकी धीमी बल्लेबाजी हमेशा से ही भारत के लिए एक चिंता का विषय बना रहा है। यही वजह था कि उन्हें वर्ल्ड कप में भी नहीं चुना गया था, क्योंकि सबको ये उम्मीद थी कि विराट कोहली और रोहित शर्मा के बाद इस बार टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में के एल राहुल को भी मौका मिलेगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, क्योंकि उनकी सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये थी कि वो ओपनिंग थोड़ी सी स्लो करते थे और यहाँ पर एक फास्ट ओपनर की जरूरत है, जिसकी भूमिका अब Abhishek Sharma बिल्कुल अच्छे से निभा रहे हैं, तो उनकी जगह थोड़ी सी खतरे में है। लेकिन ऐसा नहीं है कि के एल राहुल एक बेकार प्लेयर हैं, वो भी एक अच्छे खासे ओपनर हैं और अच्छे खासे बल्लेबाजी करते हैं। अगर उनके टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के आंकड़ों पर अगर हम नज़र डालें तो उन्होंने अभी तक बहत्तर टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच खेले हैं, जिसमें उन्होंने बाईस सौ पैंसठ रन बनाए हैं और उनकी औसत भी देखें तो सैंतीस प्लस की है और स्ट्राइक रेट भी एक सौ उनतालीस के आसपास की है, जो कि एक अच्छी स्ट्राइक रेट होती है और अच्छे खासे रन बनाए हैं। लेकिन फिलहाल अगर उनको देखा जाए तो उनको टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में जिस हिसाब से बल्लेबाजी करने का मौका नहीं मिला और टीम में सिलेक्शन भी नहीं हुआ उनका, तो यहाँ पर Abhishek Sharma जिस हिसाब की बल्लेबाजी उनका इस बार आईपीएल निकला है और जिस हिसाब से उन्होंने अभी बल्लेबाजी करके दिखाई है, वो पहली चॉइस हो सकते हैं। क्योंकि के एल राहुल एक विकेट कीपर है और ऑलरेडी टीम में विकेट कीपरों की जगह फुल है, क्योंकि इसमें ऋषभ पंत भी है, संजू सैमसंग भी है, तो वहां पर थोड़ी सी मुश्किल हो सकती है। इसके बाद नाम आता है शुभमन गिल का। Abhishek Sharma के शतक के बाद सिर्फ के एल राहुल ही नहीं बल्कि शुभमन गिल के दरवाजे भी बंद हो सकते हैं। आपको बता दें कि गिल को भविष्य का सुपरस्टार प्लेयर माना जा रहा है, लेकिन अभी तक उनका परफॉर्मेंस टीम इंडिया के लिए कुछ खास देखने को नहीं मिला है। खासतौर पर टी ट्वेंटी Cricket में तो वो अभी भी फ्लॉप रहे हैं। भले ही पिछले साल शुभमन गिल के पास ऑरेंज कैप थी आईपीएल में और जिस हिसाब से वो बल्लेबाजी कर रहे थे उन्हें माना जा रहा था कि वो तीनों फॉर्मेट में विराट कोहली की तरह ही एक स्टार प्लेयर बनकर निकलेंगे। लेकिन अगर अभी उनको देखा जाए, जैसे अफगानिस्तान के खिलाफ भी उनका बल्ला इतना तेज नहीं बोला था और अभी भी जिम्बाब्वे के खिलाफ भी वो कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं कर पा रहे हैं और ये आईपीएल भी उनका कुछ अच्छा नहीं निकला है, तो वो ज़्यादा अच्छे बल्लेबाजी नहीं कर पा रहे, जिसकी वजह से उनकी जगह थोड़ी सी खतरे में है और यहाँ पर Abhishek Sharma उनकी जगह बिल्कुल ले सकते हैं। अगर उनके इंटरनेशनल करियरों पर अभी एक नज़र डाली जाए तो उन्होंने टी ट्वेंटी में चौदह मैच खेले हैं, इस बीच चौदह पारियों में उनके बल्ले से पच्चीस की औसत से तीन सौ पैंतीस ही रन निकले हैं, जो कि कोई ज़्यादा खास बल्लेबाजी नहीं रही है, क्योंकि एक ओपनर है और उनको अच्छी खासी बल्लेबाजी करनी चाहिए।
और फिर आते हैं ईशान किशन। गिल और राहुल के साथ साथ ईशान किशन का भी टीम इंडिया में रास्ता Abhishek Sharma ने अपने शतक लगाने के बाद से बंद कर दिया है। आपको बता दें कि बीसीसीआई के सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट से बाहर होने के बाद से ईशान पहले ही इंडिया की टीम में मुश्किलों का सामना कर रहे हैं और उनको अभी मौके भी नहीं दिए जा रहे हैं। 2023 के वर्ल्ड कप में वो थे हिस्सा, लेकिन अब टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में वो हिस्सा नहीं रह पाए, जबकि इस बार आईपीएल में उन्होंने जितने भी मैच खेले थे उसमें एक अच्छी खासी ओपनिंग की शुरुआत करी थी। उसके बाद उनकी विकेट कीपिंग भी अच्छी है, लेकिन उसके बावजूद उनको खेलने का मौका नहीं मिला। और अब Abhishek Sharma ने जिससे आपके बल्लेबाजी करी है, अब लगता है कि उनको और भी ज़्यादा मुश्किलें झेलनी पड़ सकती है। लेकिन वहीं अगर ईशान किशन के इंटरनेशनल टी ट्वेंटी मैचेस की बात करी जाए और करियर की बात करी जाए तो वो अभी तक बत्तीस मैच खेल चुके हैं, जिसमें उनकी 25 की औसत है और 124 की स्ट्राइक रेट से वो कुल 800 के आसपास रन बना चुके हैं, जो कि शुभमन गिल से कई ज़्यादा हैं। तो इस हिसाब से उन्हें तो मौका मिलना चाहिए, लेकिन जिस हिसाब की बल्लेबाजी अभी Abhishek Sharma कर रहे हैं और कर चुके हैं, तो यहाँ पर थोड़ी सी मुश्किल लगती है, क्योंकि इन तीनों प्लेयरों को मौका मिलना अब थोड़ा सा ज़्यादा मुश्किल लग रहा है। फिलहाल तो शुभमन गिल टीम के कैप्टन है, तो क्या पता उन्हें तो अभी मौका मिलेगा, लेकिन बाकी इन दोनों प्लेयरों को दिक्कत हो सकती है।